खबर की करते हैं राजधानी भौपाल से खबर जहां स्कूलों की छुट्टियों का समय बढ़ा दिया गया है भीशर गर्मी के छुक्ते स्कूलों का समय बढ़ाया गया है एक जुलाई से अब पाचवी तक की स्कूल खुल जाएंगे यानिकि एक जुलाई से पहली से लेकर पाचवी कक्षा के स्कूल खुलेंगे कक्षा चटवी से बारवी तक के स्कूल सुभा लगा करेंगे 20 जून से 30 जून तक मॉरिंग शिप्ट स्कूल की लगेंगी तो मंत्री इंदर सिंग परमार ने ट्वीट कर इस बात की जानकारी दी है भीषण गर्मी का दोर चल रहा है टेंपरेचर 40 के पार है और ऐसे में स्कूलों की छुटियों का समय बढ़ा दिया गया है तो भीषण गर्मी के चलते स्कूलों का समय बढ़ा दिया गया है कक्षा शटवी से बारवी तक के स्कूल सुभा लगेंगे एक जुलाई से पहली और पाचवी तक के जो क्लासेज हैं उनके स्कूल खुल जाएंगे तो देखिए मंत्री इंदर सिंग्पर्मा ने ट्वीट कर इस बात की जानकारी दिये सूरज देखिए भीशर गर्मी का दौर देखनी को मिल रहा है और ऐसे में स्टूरेंट्स की तब्यत को देखते हुए भी ये बड़ा फैसला लिया गया है क्या कुछ निर्णे इस फैसले में गर्मी बढ़ती जा रही है जिसका अपर सर बतायता रहा है कि एक तरह बिपर जोआ है तो महीं खास्तोर से जो अरब सागर से हवाएं आ रही है जिसके चलते पूरे मुद्पर्देस की नमी खीच ली गई और यही करने के लगातार तापमान बढ़ता जा रहा है कई जिले ऐसे हैं जहां पर 40-44 डिगरी तक तापमान जा चुका है और यही करने के स्कूल सिक्षब भाग ने एक बड़ा फैसला लिया है कि पहली से पांच भी काक्षा तक की जो बच्चों की स्कूल 20 जून से लगने वाले थे वो एक जुलाई से लगेगा ने उनका समय बढ़ा दिया गया है इसके साथ ही छटवी से जो बारवी तक के बच्चे हैं उनका स्कूल 20 जूलाई से लगेगा लेकिन वो भी सिर्फ मॉर्णिग चिफ्ट में कराने वाले समय में दिया और तापमान बढ़ता है तो शबाग छटवी से बारवी तक की स्कूल को लेकर भी कोई बड़ा फैसला ले सकता है बिल्कुल सूरज बहुत पर शुक्रिया तो देखे यह कुछ नियम है जो इस फैसले के तहत ले गए हैं बहुत पर शुक्रिया समाम जानकारी के लिए एक जुलाई से पहली से पाचवी तक के स्कूल खुल जाएंगे वहीं छटवी से बारवी तक के स्कूल सुभा लगा करेंगे गर्मी को तेखते हुए